नमस्ते दोस्तों, हमने नोसोड की एक श्रृंखला शुरू की है जिसके अंदर एक इंट्रोडक्टरी वीडियो और दो तीन नोसोड का डिस्कशन ऑलरेडी अपलोड किया है। इसकी एक प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है, लिंक यहाँ पे दे रहा हूँ, आप ज़रूर एक बार चेक कर लीजिएगा। इसी श्रृंखला के तहत आज हम डिस्कस करने वाले हैं सबसे ज़्यादा फ्रिक्वेंटली यूज होने वाला नोसोड यानी कि सिफिलिनम के बारे में। तो आज के इस वीडियो में जानेंगे कि इसके अंदर क्या-क्या लक्षण हमें देखने को मिलते हैं, ये बनती किस चीज़ से है, साथ ही साथ इसके साथ में कौन सी दूसरी दवाइयाँ हैं जो हमें क्लोजली एसोसिएटेड देखने को मिलती है और इसे कब देना है, कौन सी पोटेंसी में देना है, इन सभी की डिटेल में जानकारी आज के इस वीडियो में आपको मिल जाएंगी। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, एंड तक जरूर देखिएगा। मैं डॉक्टर विपुल कुमार आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके पसंदीदा होम्योपैथिक यूट्यूब चैनल पे। चलिए बिना किसी देरी के हमारा डिस्कशन शुरू करते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध रहेगा कि यदि आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी फटाफट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। चलिए बात करते हैं सिफिलिनम के बारे में। आखिर ये दवा बनती किस चीज़ से है? सिफिलिनम बनती है उपदंश यानी सिफिलिस के विष से। अब एंटी सिफिलिटिक मेडिसिन हम इसे कंसिडर करते हैं तो इसको रूटीन में आपको नहीं देना है, बहुत ही deep acting anti syphilitic medicine है, आप ऐसे ही नहीं दे सकते। इसके लक्षण यदि क्लियर कट आपको देखने को मिलते हैं तो ज़रूर इस दवा का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। इसके और दो नाम भी होते हैं, एक है ल्यूटिकम और दूसरा है ल्यूसिनम। तो चाहे ल्यूटिकम हो, ल्यूसिनम हो या सिफिलिनम हो, तीनों एक ही चीज़ है। बात करते हैं इसके लक्षणों के बारे में। लक्षणों के बारे में बात करने से पहले आप सभी को डॉक्टर एच सी एल एन का एक गोल्डन सलाह बताता हूँ, जो गोल्डन क्लिनिकल टिप जिसे हम कहेंगे वो बताता हूँ। यदि आपके पास में उपदंश या सिफिलिस का कोई ऐसा रोगी आता है जिसने उपदंश या सिफिलिस की कन्वेंशनल ट्रीटमेंट कराई है, उसे लगता है कि उसमें तो आराम हो गया है लेकिन उसके बाद से उसको गले के अंदर और स्किन के अंदर, पूरे शरीर के अंदर तकलीफ हो रही है, तो ऐसे रोगी को हर बार शुरुआत में सिफिलिनम देने से आराम हो जाता है। अगर आपको लगता है कि दूसरी दवा इंडिकेटेड नहीं है तो आप बिल्कुल ये दवा उसे दे सकते हैं और 100% उसके अंदर हमें रिलीफ देखने को मिलेगा। बहुत ही बड़ी क्लिनिकल टिप है जो डॉक्टर एच सी एल एन ने हमें दी है। इस क्लिनिकल टिप को हमेशा सभी ने याद रखना चाहिए। चलिए बात करते हैं इसके लक्षणों के बारे में। सबसे पहला और बहुत ग्रैंड लक्षण जो सिफिलिनम का है वो ये है कि इसकी जो भी कंप्लेंट्स है, जो भी तकलीफ है, वो रात को हमें बढ़ती हुई देखने को मिलती है। यानी संध्या से लेके सूर्योदय तक हमें इसकी तकलीफें बढ़ती हुई देखने को मिलती है। बाद में धीरे धीरे उसकी तकलीफें दिन में हमें कम होती हुई देखने को मिलती है। तो ऐसा यदि कोई रोगी आपको देखने को मिलता है तो आपको ज़रूर सिफिलिनम के बारे में सोचना चाहिए। बहुत ही अच्छी तरह से ये लक्षण, ये दवा कवर करती है। साथ ही साथ अल्सरेशन, कहीं पे भी हमारे बॉडी के अंदर, हमारे शरीर के अंदर यदि हमें छाले आते हुए देखने को मिलते हैं, चाहे वो नाक हो, चाहे मुंह हो, चाहे हमारे जेनाइटल्स हो, चाहे स्किन हो, कहीं पे भी यदि हमें अल्सर्स आते हुए देखने को मिलते हैं तो सिफिलिनम बहुत अच्छी तरह से काम करती है। इसके बाद में यदि बार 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 किसी को एब्सेसेस आ रहे हैं, फोड़े रह रह के यदि किसी को बार बार फोड़े हो जाते हैं, तो ऐसे रोगियों के अंदर भी हमें सिफिलिनम के बहुत अच्छे इफेक्ट देखने को मिलते हैं। रात को तकलीफें बढ़ती है, ये सिर्फ अकेले सिफिलिनम का सिम्टम नहीं है, ये भी चीज़ हमें ध्यान में रखनी है। रात से तो इतना डर लगता है, जैसे जैसे रात आती है वैसे वैसे घबराहट सिफिलिनम के पेशेंट के अंदर बढ़ती हुई हमें देखने को मिलती है, क्योंकि रात को उसकी तकलीफें बढ़ जाती है। लेकिन ये लक्षण हमें दूसरी दवाइयों के अंदर भी देखने को मिलती है, जैसे कि मर्क्यूरियस और फाइटोलैक्का। तो ये दोनों दवाइयों के अंदर भी नाइट एग्रीवेशन हमें देखने को मिलता है, तो ये चीज़ हमें ध्यान में रखनी है। इसके अलावा सिफिलिनम बहुत अच्छी तरह से इंडिकेटेड हमें देखने को मिलती है ऐसे रोगियों के अंदर जो अल्कोहल पीते हो, जैसा कि हमने सोराइनम के अंदर देखा था कि फैमिली हिस्ट्री होती है ट्यूबरकुलोसिस की, मेडोरिनम के अंदर देखा था कि फैमिली हिस्ट्री होती है अस्थमा की, ठीक उसी तरह सिफिलिनम के हमें अंदर हमें देखने को मिलता है फैमिली हिस्ट्री होती है अल्कोहलिज्म की, यानी जनरेशन से यदि कोई दारू पी रहा है और ऐसा कोई यदि व्यक्ति है जो बहुत ज़्यादा अल्कोहल कंज्यूम कर रहा है, तो ऐसे व्यक्तियों के अंदर हमें सिफिलिनम के बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। अल्कोहल क्रेविंग के लिए सिर्फ सिफिलिनम ही एक दवा है ऐसा भी नहीं है। अल्कोहल क्रेविंग के लिए एसारम यूरोपियम, सल्फर और सल्फ्यूरिक एसिड के भी अच्छे रिजल्ट हमें देखने को मिलते हैं। इसके अलावा क्यूरकस नाम का मदर टिंचर आता है जो कई डॉक्टर अल्कोहलिक पेशेंट्स को देते हैं, जिससे अल्कोहलिक पेशेंट्स को फ़ायदा होता है। तो सिर्फ मैंने यहाँ पे बता दिया है कि अल्कोहलिज्म के अंदर सिफिलिनम बहुत अच्छी तरह से इंडिकेटेड है, तो हर एक पेशेंट के अंदर आपको सिफिलिनम नहीं देना है। चलिए बात करते हैं कि इसके अंदर और क्या हमें देखने को मिलता है। तो कांस्टेंट स्ट्रीम ऑफ बॉइल्स, यानी बार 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 फोड़े हमें होते हुए देखने को मिलता है। ये बहुत ही ज़्यादा लैंडमार्क है सिफिलिनम के अंदर। पेशेंट बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, एक फोड़ा बैठा नहीं कि दूसरा, दूसरा हुआ नहीं कि तीसरा, इस तरह से फोड़ों से बहुत ज़्यादा परेशान हमें पेशेंट देखने को मिलता है। उसे ऐसा लगता है कि उसकी स्किन पूरी तरह से सड़ गई है। तो ये फीलिंग पेशेंट के अंदर हमें आती हुई देखने को मिलती है। बॉडी जहाँ पे न्यूट्रिशन ग्रेटली इम्पेयर्ड हो वहाँ पे भी सिफिलिनम के बहुत अच्छे रिजल्ट हमें देखने को मिलते हैं। इसलिए डॉक्टर बर्नेट सिफिलिनम को मेडोरिनम के साथ में इस्तेमाल करते थे कई सारे बच्चों के अंदर जिसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रॉब्लम होता था न्यूट्रिशन का। साथ ही साथ इसके अंदर ड्वार्फिश चिल्ड्रंस भी हमें देखने को मिलते हैं, खासकर ऐसे चिल्ड्रंस जिसके स्पाइन के अंदर हमें कर्वेचर्स देखने को मिलते हैं, बोन्स का डेवलपमेंट कहीं तो भी रुक गया है या बोन्स वीक डेवलप हुई है, ऐसा यदि किसी बच्चे के अंदर देखने को मिल रहा है और साथ ही साथ उसका बिहेवियर यदि हमें ड्वार्फिश देखने को मिल रहा है, तो ऐसे बच्चों के अंदर भी सिफिलिनम बहुत अच्छी तरह से काम करती है। हड्डियों के अंदर हमें दर्द देखने को मिलता है। ये जो दर्द होता है वो धीरे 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 बढ़ता है और धीरे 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 कम हमें होता हुआ देखने को मिलता है। सडन इंक्रीज पेन के अंदर हमें सिफिलिनम के अंदर देखने को नहीं मिलता है। तो इस केस में ये स्टेनम मेट की तरह होती है, जहाँ पे दर्द धीरे धीरे बढ़ता है और धीरे धीरे कम होता हुआ हमें देखने को मिलता है। इमेसिएशन बहुत ज़्यादा मार्क्ड होता है, जैसा कि एब्रोटेनम के अंदर इम्परफेक्ट न्यूट्रिशन की वजह से हमें दुबले पतले से बच्चे देखने को मिलते हैं, ठीक उसी तरह के इम्परफेक्ट न्यूट्रिशन की वजह से दुबले पतले से बच्चे हमें सिफिलिनम के अंदर देखने को मिलते हैं। हड्डियों का इन्वॉल्वमेंट हमें खासकर देखने को मिलता है। हड्डियाँ बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है, डिकेड हमें बोन्स देखने को मिलती है सिफिलिनम के अंदर, और खासकर सिर की और टिबिया की जो हड्डियाँ होती है वो हमें खासकर डिकेड देखने को मिलती है सिफिलिनम के अंदर। अब सिर्फ सिफिलिनम के अंदर ही हड्डियों के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं ऐसा भी नहीं है। यहाँ पे केयरफुली हमें सिफिलिनम को कंपेयर करना होता है दूसरी दवाइयों से, जैसे कि ऑरम मेट, एसाफिटिडा, काली आयोडिकम, मर्क्यूरियस, फाइटोलेका और नाइट्रिक एसिड। इन सभी के अंदर हमें हड्डियों का अफेक्शन देखने को मिलता है। तो ऐसे रोगी यदि हड्डी के अफेक्शन लेके आ रहे हैं तो हर एक को सिफिलिनम देना ठीक नहीं है। तो यहाँ पे इसीलिए कंपैरिजन हम ले रहे हैं ताकि वो दर्शकों को ये ध्यान में आए कि हर दवा हर बीमारी के लिए पिन पॉइंट होती है, ऐसा होम्योपैथी में नहीं होता है। चलिए आगे बात करते हैं कि सिफिलिनम के अंदर हमें क्या देखने को मिलता है। तो यदि आपको कोई ऐसा पेशेंट देखने को मिलता है जिसके अंदर हमें सिफिलिस का लेटेंट फेज देखने को मिलता है, जिसे हम उपदंश कहते हैं। यदि कोई पेशेंट ऐसा आता है जिसको ऐसा देखने को मिलता है कि उसको उपदंश हुआ है और उसकी छाले उसके गुप्तांगों के ऊपर हमें देखने को मिल रहा है, तो ऐसे छालों के अंदर भी सिफिलिनम के बहुत अच्छे रिजल्ट हमें देखने को मिलते हैं। केंट एक केस बताते हैं जिसमें वो बताते हैं कि उपदंश का रोगी एक उनके पास में आया था जो उपदंश से काफ़ी परेशान था और फिर डिप्रेशन में चले गया था और उसने उसका काम धंधा पूरा छोड़ दिया था और घर में बैठा था। तो उसकी बीवी पूरा काम करती थी, बच्चों को बड़ा किया था उसकी बीवी ने। तो ऐसे व्यक्ति को डॉक्टर केंट ने सिफिलिनम यह दवा दी थी, जिसको देने के बाद में सिफिलिनम मिलने के बाद में उस व्यक्ति के अंदर काफ़ी अच्छा इम्प्रूवमेंट हुआ। जो कमज़ोरी थी, जो एग्जॉशन था, जो एकदम काम करने की इच्छा नहीं थी, वो भी उसकी चली गई, काम करने लगा। उसके बाद में खुद का उसने बिजनेस फिर से स्टार्ट किया और फिर पूरी तरह से वो ठीक हो गया, खुद का काम धंधा करने लगा। ये दवा बहुत अच्छी तरह से इंडिकेटेड होती है। लीनियर पेन हमें देखने को मिलता है, टेम्पल टू टेम्पल ऐसे लाइन के अंदर पेन जा रहा है, पीछे की तरफ भी इसी तरह का पेन हमें देख, देखने को मिलता है और ऐसा लगता है कि पूरे के पूरे बाल उसके झड़ जाएंगे, बाल झड़ते भी है और सिर दर्द भी बहुत ज़्यादा सीवियर हमें पेशेंट के अंदर देखने को मिलता है। सिर दर्द की वजह से सो नहीं पाता है, रात रात भर सो नहीं पाता है और बहुत ज़्यादा तकलीफ सिर दर्द की हमें इसके अंदर देखने को मिलता है। तो ऐसा सिर दर्द यदि किसी के अंदर देखने को मिलता है तो सिफिलिनम बहुत अच्छी तरह से ऐसे रोगियों के अंदर भी काम करती है। ऐसे सिफिलिटिक पेशेंट यदि टाइफॉइड से ग्रस्त हो जाते हैं तो वो टाइफॉइड तो उनका चले जाता है, लेकिन उनकी कमज़ोरी जल्दी नहीं जाता है, धीरे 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 इम्प्रूवमेंट होता है। तो ऐसे रोगियों को यदि हम सिफिलिनम दे देते हैं तो उनकी तुरंत भूख बढ़ जाती है, उनकी जो एनर्जी लेवल है वो बढ़ जाती है और टाइफाइड से रिकवरी जो बाद में कमजोरी की है वो बहुत रैपिडली हमें सिफिलिनम की वजह से होती हुई देखने को मिलती है। के लिए भी बहुत अच्छी दवा है। न्यूराल्जिया यदि शाम को चार बजे किसी की शुरुआत हो रही है तो ऐसे रोगियों के अंदर भी सिफिलिनम के बहुत अच्छे रिजल्ट्स हमें देखने को मिलते हैं। आंखों के भी काफ़ी लक्षण हमें सिफिलिनम के अंदर देखने को मिलते हैं। बार बार आंखों के अंदर छाले हो रहे हैं, गांठें बन रही है जो फूट जा रही है, जिसमें से डिस्चार्ज निकल रहा है, कैंसरस ग्रोथ, ओवर ग्रोथ हमें यदि देखने को मिलते हैं तो ऐसे रोगियों के अंदर हमें सिफिलिनम के बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ डिप्लोपिया हमें पेशेंट के अंदर देखने को मिलेगा, यानी एक चीज़ दो दो डबल विजन हमें देखने को मिलता है। तो यहाँ पे साइड बाय साइड डिप्लोपिया नहीं होता है, ऊपर नीचे हमें इमेज पेशेंट की बनते हुए देखने को मिलती है। तो यदि इस तरह का डिप्लोपिया किसी के अंदर आता है और आंखों के काफ़ी सारे अफेक्शंस होते हैं, अल्सर्स होते हैं कॉर्निया के ऊपर वगैरह, तो ऐसे रोगियों के अंदर सिफिलिनम के बहुत अच्छे रिजल्ट्स हमें देखने को मिलते हैं। यदि किसी का नाक बहुत सालों से बह रहा है, धीरे धीरे उजीना हो गया, उजीना यानी जिसे मॉडर्न टर्म में हम एटोपिक राइनाइटिस कहते हैं, बार बार नाक बह ही रहा है, बह ही रहा है और इतना बह रहा है कि उसका म्यूकस लाइनिंग और जो नाक की हड्डी है वो धीरे धीरे गल रही है, नाक का जो शेप है वो धीरे धीरे चेंज हो रहा है, इस तरह के लक्षण यदि किसी के अंदर देखने को मिलते हैं तो सिफिलिनम बहुत अच्छी तरह से ऐसे रोगियों के अंदर काम करती है। पेशेंट जो होता है सिफिलिनम का, उसको खाना खाने की बिल्कुल इच्छा नहीं होती है, दिन दिन भर भूखा रहता है, बिल्कुल खाने की इच्छा नहीं होती है और कुछ खाता भी है तो वो डिसएग्री होता है, उसको कुछ ना कुछ तकलीफ हो जाएंगी, गैसेस हो जाएंगी, पेट दुखेगा, इस तरह की तकलीफें कुछ भी खाने के बाद में सिफिलिनम के पेशेंट के अंदर हमें होती हुई देखने को मिलती है। ओवेरियन ट्यूमर हमें सिफिलिनम के अंदर देखने को मिल सकता है। जो महिला होती है जब संभोग करती है, संभोग के दौरान यदि उनके अंडाशय के रीजन में बहुत ही सीवियर दर्द होता है संभोग के अंत में, तो ऐसे महिलाओं के अंदर भी सिफिलिनम के बहुत अच्छे रिजल्ट हमें देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ ये बहुत अच्छी दवा है श्वेत प्रदर के लिए, यानी जो वाइट डिस्चार्ज होता है जिसे हम लुकोरिया कहते हैं। यदि लुकोरिया किसी को है और इतना ज़्यादा लुकोरिया कि वो परेशान हो गई है, उसे लिटरली मेंस्ट्रुअल पैड यदि पहनना पड़ पड़ रहा है, इतना ज़्यादा लुकोरिया है, तो ऐसे लुकोरिया के तकलीफ के लिए भी सिफिलिनम बहुत अच्छी तरह से काम करती है। हॉटकिंस डिजीज़ के लिए, हॉटकिंस डिजीज़ यानी वो बीमारी होती है जहाँ पे कैंसर हमें होता हुआ देखने को मिलता है लिम्फेटिक सिस्टम का हमारे शरीर के, जिसकी वजह से इम्यूनिटी रोगी की कम हो जाती है और इस कैंसर को क्योर करने की ताकत हमें सिफिलिनम के अंदर देखने को मिलती है। चलिए बात करते हैं इसके मानसिक लक्षणों के बारे में कि इसका स्वभाव कैसा होगा। तो पेशेंट जो होता है वो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर बुद्धि वाला होता है, वो चीज़ें भूल जाएगा, नाम भूल जाएगा, क्या किया क्या नहीं किया, ये चीज़ें बहुत जल्दी भूल जाता है पेशेंट। तो बहुत ज़्यादा फॉरगेटफुलनेस हमें पेशेंट के अंदर देखने को मिलता है। और पेशेंट कैलकुलेशन नहीं कर पाएगा, उसको बताएंगे 70 और 75 को मिलाओ कितने आएंगे, तो वो कैलकुलेट नहीं कर पाएगा जल्दी। उसको कैलकुलेटर, सिंपल कैलकुलेशंस करने के लिए भी कैलकुलेटर का काम पड़ेगा। तो इस तरह का वीक माइंडेड पेशेंट हमें देखने को मिलता है। डिस्पेयर ऑफ रिकवरी खासकर सभी सिफिलिटिक रेमेडीज के अंदर हमें देखने को मिलता है। यानी मुझे ऐसी बीमारी हो गई है डॉक्टर साहब कि मैं तो कभी ज़िंदगी भर ठीक ही नहीं होऊंगा, ये एक सेंटेंस यदि कोई बोलता है तो ये सिफिलिटिक माइजम का ट्रेट है और ये सबसे ज़्यादा मार्क हमें सिफिलिनम के अंदर देखने को मिलता है। उसको ऐसा लगता ही नहीं है कि वो कभी ठीक हो सकता है, उसे ऐसा फियर लगता है कि वो कहीं पगला ना जाए। ठीक मेडोरिनम की तरह सिफिलिनम के अंदर भी ये लक्षण हमें देखने को मिलता है। उसे ऐसा लगता है कि वो उसे पैरालिसिस हो जाएगा, उसे उसके साथ में कुछ बुरा हो जाएगा, ऐसे नेगेटिव थॉट्स ही पेशेंट के अंदर हमें आते हुए देखने को मिलते हैं। जैसा कि मैंने पहले ही बताया, रात को सभी तकलीफें बढ़ती है तो रात को बहुत ज़्यादा डर लगता है। जैसे जैसे रात पास में आती है वैसे वैसे घबराहट इसके मन में शुरू हो जाती है। सिफिलिनम के अंदर हमें देखने को मिलता है अस्थमा। अस्थमा जो हर समर के अंदर पेशेंट को आता है, बरसात में अस्थमा कई दवाइयों के अंदर हमें देखने को मिलता है, लेकिन धूप काले में समर के अंदर अस्थमा यदि देखने को मिलता है, बार बार हर समर के अंदर अस्थमा रोगी का लौट के आ रहा है ऐसा देखने को मिलता है, तो सिफिलिनम एक बहुत इंपॉर्टेंट रेमेडी है। बहुत ज़्यादा घर घर हमें छाती के अंदर होते हुए देखने को मिलती है। सूखी खांसी होती है, रात को खांसी बढ़ जाती है और बहुत ज़्यादा दर्द हमें होता हुआ देखने को मिलता है छाती के अंदर खांसी के साथ में। तो ये सभी लक्षण हमें सिफिलिनम के अंदर देखने को मिलता है। आ, इसके अलावा सिफिलिनम एक बहुत अच्छी दवा है दांतों की तकलीफ़ों के लिए। यदि किसी के मसूड़े बहुत ज़्यादा सूज रहे हैं, उनके अंदर ulcer हो रहे हैं, गल जा रहे हैं, दांतों की कैरीज हो रही है, दांत कमज़ोर हो जा रहे हैं, टूट रहे हैं, इस तरह के लक्षण यदि किसी के अंदर देखने को मिलते हैं तो सिफिलिनम के बहुत अच्छे रिजल्ट हमें देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ बहुत ज़्यादा सलाइवा का फॉर्मेशन हमें सिफिलिनम के अंदर देखने को मिलता है। रात को जब पेशेंट सोता है तो उसकी लार हमें तकिए के ऊपर गिरती हुई देखने को मिलती है। तो ये सारे लक्षण हमको सिफिलिनम के अंदर देखने को मिलते हैं। अब जाते जाते आपको बता देता हूँ कि इसको कौन से डोज में लेना है। ज़्यादातर होम्योपैथिक डॉक्टर इसको हाई पोटेंसी में देने की कवायद करते हैं, हालांकि थर्टी टू हंड्रेड की पोटेंसी में भी मिलती है, लेकिन ज़्यादातर डॉक्टर इसे वन एम, टेन एम या सी एम पोटेंसी में यूज़ करने की सलाह देते हैं। मेरा भी यही मानना है कि इसे वन एम पोटेंसी में यूज़ करना है और इसको ज़्यादा फ्रिक्वेंटली यूज़ नहीं करना चाहिए। आपको सिर्फ तीन डोज वन एम के इस दवा के देने चाहिए और उसके बाद में बीस से पच्चीस दिन तक का वेटिंग पीरियड आपको रखना चाहिए, इसके इफ़ेक्ट्स क्या आते हैं ये देखने के लिए। और यदि आपको रिपीटेशन की ज़रूरत महसूस होती है तो बीस पच्चीस दिनों के बाद में आप इस दवा को रिपीट कर सकते हैं। तो ये थी पूरी जानकारी, कैसे देना है, क्या देना है, इस सभी के बारे में मैंने इस दवा में बताया है। जाते जाते आपको बता देना चाहता हूँ कि यहाँ डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी शेयर कर दूंगा, syphilinum 1M, 10M और CM जिसकी भी मिलेंगी मुझे यहाँ डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के आपको लिंक मिल जाएंगे, उस लिंक पे क्लिक करके आप इस दवा को परचेज भी कर सकेंगे। तो ये थी आज की जानकारी, आशा करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होंगी। इसी तरह की इंटरेस्टिंग जानकारी के लिए मुझसे जुड़े रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी की इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।